तो चलते हैं हेलो गाइज वेलकम बैक टू एदर व्लोग हमारे साथ आज अज अधनान भी है अध्याम भी है तो हम भी आए हुए हैं शास्तार में आज फैमिली के साथ आएं तो यहां पर खाना बनाएंगे सब कुछ तो गर से हम सब समान लेके हैं आज बारफिज ने पहली बार देखिए यहां पर अधनान आप अच्छा लग रहा है चलो फिर करते हैं अज़ाए अभी यहां पर बहुत अच्छी दूप लगी हुई है हमने यहां पर कमल बैठने के लिए यह मेरे ममी पापा हैं और साथ में अधनान बैठे हुए यहां पर दूप में तो अभी वहां पर हम चूला बना रहे हैं पत्थर का तो वहां पर हम अपना जो में टोगरा बनाएंगे तो चलिए चलते आपको दिखाते हैं चूला कैसे बनता है यहां पर तो यहां पर शिर तोड़ा साफ करेंगे इसको चूले को और फिर आग शगर जलाएंगे लकड़ियां भी हमें लानी पड़ेंगी कुछ तो हमने सूखी लकड़ियां घर से भी लाई हुई हैं यह इसमें एएसा क्योंकि यहां पर बर्फ है बहुत जदा तो लकड़ियां गीली होती हैं इसलिए हमने सूखी लकड़ियां लाई ही ताके आग जिलाने में कोई प्राब्लम नऊ हुई तो निकाल लेते हैं इसमें से लकड़ीया है भाई ये क्नारा बोलते हैं क्नारा आयक है तो यह चीड का होता है इधर द्यार के सारे द्रखत हैं इनके साथ भी होते हैं बट ये वह थोड़े उनकी शेप अलाग होती है तो वो अभी गिले होंगे यह देख सकते हैं आप बर्फ है यहां पर आग जिला रहे हैं शिराज भाई यहां पर बनाना क्या हमने चिकन फ्राइ तो बाकि चावल गएरा तो हमने गर्सी बना के लाएं ताकि जल्दी से खाना हमारा त्यार हो जाए तो यहां पर सर्दी बहु यहां पर बाटाज फैमली के साथ आए हुआ है तो उन्होंने कहा था कि हम भी जाएंगे वहां पर तो अभी आग यहां पर जला रहे हैं शिराज भाई दूआ निकल रहा है काफी आग तो वैसे लकड़ियां सूखी है तो जाली जाएगी आग है ना यह देखिए तो अधनान भी लकड़ियां ला रहा है अधनान कहां से लाई लकड़ियां अच्छा चलो ले कि है अधनान भी बहुत मेहनत कर रहा है खाना बनाने में हमारी हल्प करवा रहा है तो यह देखिए आग अच्छी तरह जाल चुकी है और हमारा यह फ्राइपेन है इसको आप कर रहे हैं तो उसके बाद इसको साफ करेंगे अच्छी तरह से भाई इसको साफ कर लो आज वास भाई और मिशायद भाई हमारे साथ नहीं आए ना आज नहीं है तो यह में उपर रख दिया है इस पर इसको थोड़ा गरम होने देते हैं आज कूकिंग कर रहे है तो एक चूला हमने यहां भी बना है इस कूकर में हमारा तरी वाला मुर्ग यह तो इसको गरम कर लेतें यहां पर तो अदनान यहां पर मीठे चावल खा रहा है यह कहां से घर से लाए थे आपको भूख लगी ए तो अब यहाँ पर इसमें डाल लेते हैं तेल चिकन को फ्राई करने के लिए इसको कितना टाइम लगेगा भाई गरम होने में तो जब तक हमारा आइल अच्छी तरह गरम होता तो तब तक हम चिकन में कर लेते हैं एग को मिक्स यह हमने मैरिनेटिड चिकन लाया घर से तो इसमें एग मिक्स करेंगे अब एग से क्या होगा कि एक क्रंची बनेगा थोड़ा सा तो तब तक हम यहीं कर लेते हैं हम इसमें एक यह डालेंगे अभी अच्छी तरह मिक्स कर लो अगर यह खाना बनाते हैं यहां पर तो कितना मज़ा लेट होगे थे हम कल आम ऐसे ही निकल आये ना हमें क्या पता था यहां पर इतनी बर्फ होगी आज हम पूरे प्लान के साथ आएं तो इसको अच्छी तरह से मिक्स वेरा करते हैं आयल भी हमारा अभी गरम हो रहा है चिकन हमारा मेरिनेट हो गया है अच्छी तरीके से इसके एग हमने बर्फ मिक्स कर देजिए इसके ओब तेल को गरम होने का वेड़ कर देजिए हम हो जाएगा देने की पीस को प्राई करेंगा हम सो यह हमारा फर्स्ट वीस फ्राई होने जा रहा है तेल अची तरह गरम हो गया ना चलो फिर डाल दो इसमें यह गया दूसरा करता है करता है करता है ग्वारा गाल झाल झाल तो चिकन हमारा फ्राई हो चुक है अची तरह से अब इसको निकाल लेते है प्लेट में तो तो यह हमारा चिकन त्यार है पक के तो आप खाना खा लेते हैं जल्दी से बूख पूद लग रही है तो यह वाला मीट हमने घर्सी बना के लाया था अब यहां पर प्लेट्स में रखती हैं चाबल वगेरा और आप खाना खाने लगिया हूं सामने पापा हमारे खाना खा रहे हैं तो मम्मा भी और रहत्याम भी उनके पास है कैसा खाना बना है बहुत मज़ा रहा है बहुत अच्छा लोग तो खाना खा लेते हैं पहले तो हम खाना खा रहे हैं अब हम बैठें आग जलाई है यहां पर क्योंकि यहां पर सर्दी बहुत है अभी सुरज भी पूरी तरह से यहां से उत्तर गया है दूप गयरा नहीं है अभी तो इसलिए हम आग बैरा यहां पर सेक रहे हाथ काफी ठंडे हो चुके पापा भी बै अधनान शेराज और बाकी सारी फैमली भी बैठी है यहां पर तो अभी हम यहां से जाएंगे थोड़ी देर के बाद तो आज बहुत मज़ा है यहां पर आगे हमने खाना कुछ गर से लाया कुछ यहां पर आके बनाया तो काफी अच्छा लगा चिकन फ्राइ करने के बाद हमने इस पैन को यहां बरफ में रखा है ताके यह ठंडा हो जाए और गाड़ी में भी रखना है तो इसलिए थोड़ा सा इसको ठंडा कर लेते हैं यहां पर यह देख सकते आप बाई यह क्या स्कीम है इस फ्रेज देजी तो अभी हम रोड में पहुंच चुके हैं यहां प सो गाइस इस व्लोग को करते हैं यहीं पर एंड यह पार्ट वन था और पार्ट टू आएगा अब नेक्स व्लोग में तो मेक शूर सब्सक्राइब मैं यूट्यूब चैनल एंड हिट ता बेल आइकन सो स्टे टून फर नेक्स व्लोग